Welcome student, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। सो, जो student Ruhs BSc nursing entrance exam की counselling में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं वो स्टूडेंट्स इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है आपकी counselling की डेट है वो निश्चित हो चुकी है। जी हाँ बिल्कुल, काफ़ी सारे स्टूडेंट को पता भी होगा कि उनकी counselling की डेट है वो निश्चित हो चुकी है, तो जिनको नहीं पता उसको इस वीडियो में पता चल जाएगा। सबसे पहले मैं इस वीडियो में आपको बतान, बताने जा रहा हूं कि आपको मतलब राजस्थान में कुल कितनी गवर्नमेंट कॉलेज है और उनमें से बेस्ट गवर्नमेंट कॉलेज कौन सी है, यानी कि counselling में आपको कौन सी फिलअप करनी चाहिए, कौन सी गवर्नमेंट कॉलेज, और राजस्थान में कुल कितनी प्राइवेट कॉलेज है और कौन सी बेस्ट प्राइवेट कॉलेज है जो आपको counselling में फिलअप करनी चाहिए। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, क्योंकि जो अच्छे स्टूडेंट है जिनके अच्छे नंबर आए हैं, जैसे मतलब जिस जिसके किसी के 85 प्लस आए हैं, जिस किसी के 75 प्लस आए हैं, उन स्टूडेंट को सभी गवर्नमेंट कॉलेज भरने से पहले आपको ये वीडियो जरूर देखना चाहिए, क्योंकि मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि आपको कौन सी पर्टिकुलर गवर्नमेंट कॉलेज भरनी चाहिए जो बेस्ट गवर्नमेंट कॉलेज है, यानी कि गवर्नमेंट कॉलेज में भी डिफरेंट है, मैं आगे जाकर भी बताऊंगा आपको पूरा। और साथ ही कौन सी ऐसी प्राइवेट कॉलेज है जिनमें बेस्ट फैकल्टीज है और बेस्ट आपको मतलब पढ़ा सकते हैं, और साथ ही आपके लिए वो अच्छी रहेंगे जिन स्टूडेंट के मान लो किसी के 45 प्लस अंक है, किसी के 56 प्लस अंक है, तो उनको बेस्ट प्राइवेट कॉलेज में इस वीडियो में बताना चाहूँगा और बेस्ट गवर्नमेंट कॉलेज और पूरी लिस्ट दिखाऊंगा प्राइवेट और गवर्नमेंट की स्टूडेंट। सो जो स्टूडेंट counselling में पार्टिसिपेट लेना चाहते हैं bsc nursing में, उन स्टूडेंट्स के लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रहा है। सबसे पहले मैं counselling के बारे में बता देता हूं, counselling आपकी कब शुरू होगी स्टूडेंट्स। आपकी counselling अगले वीक, यानी कि आपकी counselling है कब स्टार्ट होगी, तीन डेट्स में आपको बता रहा हूं, 21, 22 और 23। इन तीन डेट्स को आपकी counselling स्टार्ट होगी स्टूडेंट्स। हंड्रेड एक सौ एक परसेंट स्टूडेंट्स इन तीन डेट्स आप अपने मन में बिठा लेना, एक सौ एक परसेंट गारंटी है। 21, 22 और 23 को आपकी counselling स्टार्ट हो जाएगी। और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के ये भी मन में डाउट आ रहा होगा कि सर हमारी एग्जाम 25 जनवरी को कंप्लीट हुई थी, लेकिन काफ़ी समय बीत चुका हमें एग्जाम दिए हुए, आखिरकार हमारा सेशन ये कब शुरू होगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट डिमोटिवेट भी हो रहे हैं क्योंकि काफ़ी दिन हो गए उनको इस एग्जाम से गुजरते हुए, तो आखिरकार उनका सेशन किस महीने में शुरू होगा और कब शुरू होगा। और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के ये भी मन में डाउट हो रहा होगा कि सर ये counselling कितने दिन तक चलेगी। तो इस संपूर्ण पूरे मतलब जितने भी आपके डाउट है ये इस वीडियो में कंप्लीट हो जाएंगे और मैं आपको बताऊंगा कि आपका सेशन एग्जैक्ट कब तक शुरू होगा स्टूडेंट्स। तो वीडियो को कंप्लीट वॉच किए गए कीजिएगा। तो सबसे पहले जो स्टूडेंट हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखिए, क्योंकि ऐसी अपडेट आपको और कहीं नहीं मिलेगी, आपको बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप पूरा आपको समझने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के।
सो स्टूडेंट, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, जैसा कि मैंने सभी गवर्नमेंट कॉलेज की लिस्ट ओपन हो चुकी है स्टूडेंट्स। सबसे पहले आप यानी कि आपको पता होगा कि राजस्थान में अभी कुल सात गवर्नमेंट कॉलेज और जुड़ी है स्टूडेंट्स। सो ये मैं पुरानी वाली लिस्ट दिखा रहा हूँ, ये अभी आपको पता चल जाएगा मैं क्यों दिखा रहा हूँ स्टूडेंट्स। सबसे पहले जिन स्टूडेंट्स के 75 प्लस अंक है, जिन जिन स्टूडेंट्स के 75 प्लस अंक है, उनको कौन सी गवर्नमेंट कॉलेज भरनी चाहिए, उनको लिए मेरा सजेशन है। और सभी के लिए मेरा सजेशन होगा, थर्टी प्लस वालों के लिए भी मेरा सजेशन होगा, फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव वालों के लिए भी मेरा सजेशन होगा। सो स्टूडेंट, यदि मेरा सजेशन अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना, और दावे के साथ करता हूँ, यदि मेरे बताए अनुसार अगर आप चलोगे तो आपको हंड्रेड परसेंट सफलता मिलेगी और बेस्ट कॉलेज चुनोगे स्टूडेंट्स। सो जिन स्टूडेंट के सेवेंटी फाइव प्लस है उनको सबसे पहले आपको पता है ये जित, जितने भी ये नो गवर्नमेंट कॉलेज आपके सामने देख देख, देख रहे होंगे, ये जो नो टॉप वाली गवर्नमेंट कॉलेज है, ये सबसे पहले आपको इनको प्राथमिकता देनी है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, जो नई गवर्नमेंट खोली है कॉलेज उनसे ज़्यादा प्राथमिकता इन कॉलेज को देना है। अब ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि इसमें उत्तम व्यवस्था है और ये अच्छी तरह से सिचुएटेड है और अच्छी तरह से संचालित है। जो न्यू गवर्नमेंट कॉलेज है उनकी तुलना में बेस्ट, मतलब बहुत ही अच्छा आपको माहौल मिलेगा, अच्छी आपको फैकल्टीज मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर फैकल्टीज भी काफ़ी टीचर ऐसे है जो अनुभवी टीचर है, काफ़ी दिनों से पढ़ा रहे हैं। और आपको यदि न्यू गवर्नमेंट कॉलेज में यदि आप न्यू गवर्नमेंट कॉलेज यदि आप चुनते हो तो मैंने जैसा कि जो मेरे रेगुलर व्यूअर्स है उनको तो पता होगा कि अभी आपके टीचर है वो वैकेंसीज के थ्रू नहीं आएंगे स्टूडेंट। जो Ruhs है अभी आपके टीचर्स की है जो अस्थायी रूप से आपको टीचिंग फैकल्टी है वो पढ़ाएगी, फिर इनके लिए आपके टीचर्स के लिए अलग से वैकेंसी निकाली जाएगी, फिर न्यू गवर्नमेंट कॉलेज में सेलेक्ट किया जाएगा। अभी इनमें अस्थायी है, लेकिन जो आपको ये अपनी स्क्रीन पर है ये ओल्ड गवर्नमेंट कॉलेज है, इनमें क्या है कि जो पहले से जो टीचर पढ़ा रहे थे जिन्हें अच्छा अनुभव है, बहुत ही अच्छा अनुभव है, वो इन जो नो गवर्नमेंट कॉलेज है इनमें आपको पूरी सुविधाएं मिलेंगी, जब जितनी भी सुविधाएं हैं इनमें सभी। तो स्टूडेंट्स मैं आपको चाहे आप मान लो काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो सीकर में रहते हैं, अब काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट सो, सो, सोचेंगे कि सीकर में न्यू गवर्नमेंट कॉलेज ओपन हो चुकी है तो हमें दूर नहीं जाना पड़ेगा, पास में ही नज़दीक न्यू गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगी। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, सबसे पहले सीकर वाले को आप प्राथमिकता देने से पहले इन नो गवर्नमेंट कॉलेज को आपको प्राथमिक, मान लो किसी स्टूडेंट्स को जैसे ये कॉलेज मिल गई Ruhs college of nursing, और यहाँ पर देखिए Ruhs college of nursing और एक मिल गई सीकर गवर्नमेंट कॉलेज। छात्र कहाँ का है, सीकर का, लेकिन उसको इसमें ही आपको एडमिशन लेना चाहिए, क्योंकि ये वेल सिचुएटेड है, इसमें अच्छी फैकल्टीज, ओल्ड कॉलेज है, पूरा आपको मैनेजमेंट मिलेगा, और ये न्यू कॉलेज है, सब कुछ न्यू होगा आपके लिए स्टूडेंट्स, और टीचिंग भी आपके लिए अस्थायी फैकल्टीज की व्यवस्था की जाएगी। जैसा कि मैंने आपको एक बार अखबार में भी पढ़कर दिखाया था कि क्या चल रहा है इन सात कॉलेजों में, और अगले साल भी और सात कॉलेज खुलेंगे। सो जिन स्टूडेंट्स के Seventy five plus seventy five plus नहीं, जिनके मान लो सेवेंटी प्लस अंक है और जिनको इनमें से गवर्नमेंट कॉलेज मिलती है तो मैं उनको इनमें से ही चुन चूज करना है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, इनमें से ही चूज करना है आपको, न कि अपनी जो न्यू गवर्नमेंट कॉलेज, जो सात कॉलेज न्यू गवर्नमेंट कॉलेज खुली है उनकी तुलना में। अब सात से आप कहोगे सर सात कौन से जिलों में खुली है, कौन सी कॉलेज खुली है? सो स्टूडेंट इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है कि सात कौन सी गवर्नमेंट कॉलेज है, आपको पता होगा यदि हमारे रेगुलर व्यूवर्स हो स्टूडेंट्स। सो आपको सबसे पहले ये काम करना है स्टूडेंट्स। हाँ यदि दूसरी बात, यदि आपको ये नो गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिलते, इन सात न्यू गवर्नमेंट कॉलेज में मिल जाता है तो भी बेस्ट रहेगा, क्योंकि ये भी गवर्नमेंट कॉलेज ही है स्टूडेंट्स। लेकिन आपको पता चल गया होगा मैं क्या कहना चाहता हूँ, पूरा आपको बायोडाटा पता चल जाएगा कि सबसे पहले आपको अगर मैं क्रम वाइज कराऊँ तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले ओल्ड, फिर आपको न्यू, ये गवर्नमेंट कॉलेज की बात कर रहा हूँ, फिर आती है यहाँ पर प्राइवेट कॉलेज। यहाँ पर इस प्रकार से आपको प्राथमिकता देनी है। इसमें आपको पता चल गया होगा पूरा मैं क्या करना चाहता हूँ। और प्राइवेट में भी बेस्ट कौन कौन सी है वो अभी मैं आपको बता दूंगा, प्राइवेट की लिस्ट में अभी आपको दिखाने जा रहा हूँ। सो स्टूडेंट आपको पता चल गया होगा। और जिन स्टूडेंट्स के 45 प्लस अंक है, जिन स्टूडेंट्स के मान लो जिनके 40 प्लस अंक है, जिनके 50 प्लस अंक है, तो उनको प्राइवेट कॉलेज जैसे का, मतलब स्वाभाविक है वो प्राइवेट कॉलेज भरेंगे। यदि प्राइवेट नहीं भरेंगे तो उनको मान लो गवर्नमेंट नहीं मिलेगा तो फिर कहाँ एडमिशन लेंगे। तो प्राइवेट कॉलेज में भी उनको भी बताना हमारा फर्ज है कि कौन सी बेस्ट कॉलेज है, कौन सी में आपको जाना चाहिए, कौन सी में नहीं जाना चाहिए। सो स्टूडेंट्स आपको ये देखिए सबसे पहले नीचे यहाँ पर दे रखे इस लिस्ट में आपको प्राइवेट कॉलेज भी आपको दे रखी है स्टूडेंट्स। यहाँ पर देखिए काफ़ी सारी प्राइवेट कॉलेज है यहाँ पर ओपन है स्टूडेंट्स, यहाँ पर आप देख सकते हो। सो स्टूडेंट्स कौन कौन सी आपके लिए बेस्ट कॉलेज रहेगी, सबसे पहले आपको प्राथमिकता देनी है जो कॉलेज स्थित है जयपुर में। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, जो कॉलेज है जयपुर में, जयपुर में जितने भी कॉलेज है उनको प्राथमिकता देनी है सभी स्टूडेंट्स को। जयपुर में प्राइवेट कॉलेज में यदि एडमिशन लेना चाहते हो, जो क्योंकि जयपुर में जितने भी कॉलेज है उनमें वेल टीचिंग फैकल्टीज है और वहाँ पर मतलब बेस्ट मैनेजमेंट है, तो सबसे पहले जयपुर को प्राथमिकता देनी है। अब ठीक है ये सर जयपुर में जो कॉलेज है यहाँ पर काफ़ी सारे जैसे महात्मा गांधी नर्सिंग कॉलेज हो गए और भी बहुत ही अधिक कॉलेज है, ठीक है सर जयपुर वाली तो हम भर देंगे, लेकिन और कॉलेज बताइए। सो स्टूडेंट यदि अदर कॉलेज की बात करें तो सब में सेम व्यवस्था होती है प्राइवेट कॉलेज में। बाकी आपको पता ही होगा, आप वहाँ पर जो है अपने स्टूडेंट्स से ट्राई कर सकते हो। आपको सबसे पहले जयपुर वाली को प्राथमिकता देनी है स्टूडेंट्स। यदि जयपुर में आपका नंबर आता है प्राइवेट कॉलेज में तो बेस्ट रहेगा, और यदि जयपुर में मान लो प्राइवेट कॉलेज में नंबर नहीं आता तो आपके ज़िले में जो स्टेट है आपके मतलब किसी कोई सीकर से हो गया, कोई बीकानेर से हो गया, अगर आपके ज़िले में कोई भी स्थित है तो उसको ही प्राथमिकता देनी है स्टूडेंट, क्योंकि प्राइवेट कॉलेज में आपको अलग अलग होता है सब में, ये ऐसा मुश्किल है कि किसमें बेस्ट है किसमें, मतलब अलग अलग फीस भी इसकी अलग अलग स्टूडेंट्स होती है, तो इनमें यह कहना मुश्किल है कि कौन सी बेस्ट है कौन सी अच्छी, लेकिन जयपुर वाली को आपको प्राथमिकता देनी है। सो स्टूडेंट यहाँ पर देखिए प्राइवेट कॉलेज की लिस्ट भी बहुत ही लंबी चौड़ी है, यहाँ पर देख सकते हो अपने स्क्रीन पर। और ये स्टूडेंट्स अल्फ़ाबेट के आधार पर स्थित है, जैसा कि मैंने आपको बताया हुआ है स्टूडेंट्स। तो ये अल्फ़ाबेट के आधार पर है, ये बेस्ट के काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो टॉप वाली प्राइवेट कॉलेज है, यानी कि जो नॉन गवर्नमेंट कॉलेज है उनके नीचे वाले गवर्नमेंट कॉलेज को जो प्राइवेट कॉलेज है उसको बेस्ट मानते हैं। ऐसा नहीं है, ये अल्फ़ाबेट के आधार पर दिया हुआ है स्टूडेंट्स, आप देख सकते हो यहाँ पर। सो सभी यहाँ पर इसका पता लगाना मुश्किल है कौन सी बेस्ट है कौन सी अच्छी, लेकिन अब सबसे पहले आपको जयपुर वाली को प्राथमिकता देनी है, फिर आपको कौन सी को प्राथमिकता देनी है यहाँ पर अपने जिले वाली को स्टूडेंट्स। तो चलिए आगे बात करते हैं। सो काफ़ी सारे स्टूडेंट सोच रहे होंगे सर हम counselling तो करवा लेंगे, लेकिन हमें बताइए कि मतलब किस प्रकार से counselling हो और counselling में कितने दिन लगेंगे, हमें कॉलेज में एडमिशन लेगा, कब तक, किस महीने तक एडमिशन हो जाएगा। सो स्टूडेंट कोई भी counselling होती है उसके लिए सबसे पहले एक निश्चित डेट होती है। जैसे यदि आपकी counselling जैसे फर्स्ट राउंड, ये देखिए यहाँ पर फर्स्ट राउंड counselling यदि आपकी शुरू होती है तो उसमें दो डेट दी जाती है, एक तो चॉइस फिलिंग स्टार्टिंग डेट और चॉइस फिलिंग एंड डेट। तो स्टूडेंट इसमें कम से कम कम से कम पाँच या छः दिन का स्टूडेंट्स, पाँच या छः दिन होते हैं स्टूडेंट्स, पाँच या छः दिन का गैप होता है, यानी कि फर्स्ट राउंड की आपको फॉर्म भरने का पाँच या छः दिन आपको मिलते हैं कम से कम स्टूडेंट्स। और फिर स्टूडेंट्स पाँच या छः दिन मान लो आपने कॉलेज भर दी पूरी, और फिर आपका होता है सीट अलॉटमेंट, यानी कि आपको कॉलेज मिल जाती है, कौन सी कॉलेज मिली है, या आपको एक लेटर आ जाता है स्टूडेंट, उसमें लिखा होता है पूरा बायोडाटा कि आपको ये कॉलेज मिली है। फिर स्टूडेंट्स क्या होता है कि आपको college reporting and joining start, यानी कि एक निश्चित समय दिया जाता है। जैसे मान लो एक निश्चित समय हो गया कि आपको तीन मार्च से लेकर आपको पाँच मार्च तक कॉलेज में पहुंचना है, तो ये निश्चित समय हो गया, यानी कि reporting and joining start time और एंडिंग टाइम। तो स्टूडेंट इस प्रकार से कुल मतलब ये देखिए पूरा फर्स्ट राउंड का काम है, तो इन पूरे काम को कंप्लीट होने में कितने दिन का समय लगेगा स्टूडेंट, कम से कम फर्स्ट राउंड की बात करें तो दस दिन का तो समय लग ही जाएगा कम से कम स्टूडेंट्स, क्योंकि counselling में स्टूडेंट्स एक महीने का समय लगता है हर बार स्टूडेंट्स। लेकिन इस बार मुझे पता है कंप्लीट आर यूनिवर्सिटी आपका जल्द ही जो है कंप्लीट करने का प्रयास करेंगे। सो स्टूडेंट फर्स्ट राउंड में कम से कम दस दिन का तो समय लगेगा। और स्टूडेंट्स आपकी counselling मतलब first round, second round, first round, second round और थर्ड राउंड, यानी कि तीन राउंड में आपकी counselling हो सकती है इस बार, क्योंकि स्टूडेंट्स भी काफ़ी ज़्यादा हैं और कॉलेज की संख्या भी बढ़ा दी गई है। ये देखिए स्टूडेंट्स, तो इस प्रकार यदि आपका देखा जाए, यदि आपकी counselling मान लो यदि इक्कीस, बाईस और तेईस, यदि इन तीन डेट को अगर निश्चित नियमानुसार आपकी counselling स्टार्ट हो जाती है, सो मैं आपको पूरा जोड़कर बता रहा हूँ, counselling पूरा कंप्लीट होने पर आपको कॉलेज स्टार्ट और एडमिशन कब हो जाएगा स्टूडेंट। सो स्टूडेंट मार्च के मार्च मार्च सेकंड वीक और थर्ड वीक में आपकी कॉलेज है वो स्टार्ट हो जाएंगी स्टूडेंट। यदि निश्चित यदि 21, 22, 23 तारीख को यदि आपकी counselling स्टार्ट हो जाती है तो सेकंड मार्च और थर्ड मार्च को आपकी कॉलेज शुरू हो जाएगी स्टूडेंट्स। सो ये भी एक बड़ा डाउट था कि सर आखिरकार कॉलेज कब स्टार्ट होगी। सो सेकंड और थर्ड वीक ऑफ मार्च में स्टार्ट हो जाएगी स्टूडेंट, इससे पहले तो नहीं होगी स्टूडेंट्स। सो मुझे उम्मीद है आपको पूरी बात अच्छे से समझ में आ गई होंगी स्टूडेंट्स। जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अभी प्रत्येक मतलब हर अपडेट पर कॉलेज ज्वाइनिंग हो चाहे अलॉटमेंट हो, हर अपडेट पर हमारा चैनल आपके लिए साथ रहेगा स्टूडेंट। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा।